उधारी वापस लेने के लिए मोहन धूप में पसीना बाहा रहा है पर सिर्फ तारीख वितारीख पारा है और एसी में बैठा रोहन पैसे ऑनलाइन पारा है कैसे खाता वुकर डिजिडल इंडिया का डिजिटल खाता मुफ्त सुरक्षित वरासान हलो आप देख रहे हैं दिललन टॉप आक्टर कुशल पंजाबी की खुदखुशी के बाद टीवी इंडस्ट्री में काम ना मिलने का प्रेशर और डिप्रेशन पर बहस शुरू हो गई है कुशल के करीबी दोस्त और आक्टर चेतन हंसराज ने बताया था कि कुशल लंबे वक्त से डिप्रेशन से जूज रहे थे लेकिन उन्होंने इसके बारे में किसी से बात नहीं की कई और टीवी अक्टर ने ये सवाल उठाया कि अगर कुशल डिप्रेशन में थे या उनकी मानसिक स्थिती ठीक नहीं चल रही थी तो उन्होंने प्रोफेशनल हेल्प क्यों नहीं ली अब इस क्यों का जवाब दिया है अक्टर अरजुन बिजलानी ने और टीवी इंडस्ट्री के कड़वे सच को उजागर किया है अरजुन टीवी के पॉपिलर अक्टर है वो मिले जब हम तुम इश्क में मर जावा नागिन और मेरी आशकी तुमसे ही जैसे सीरियल्स में काम कर चुके है उन्होंने गल्फ निउस को दिये एक इंटिव्यू में कहा है आप चाहकर भी डिप्रेशन पर बात नहीं कर सकते हैं क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो बचे कुछे काम के मौके भी गवा सकते हैं अगर लोगों को पता चल गया कि आप डिप्रेशन में हैं तो वो आपको काम नहीं देंगे अक्टर्स के लिए कभी-कभी ये बहुत अजीब सी सिचुएशन हो जाती है वो इसके बारे में बात करना चाहते हैं लेकिन नहीं कर सकते क्योंकि उन्हें समझ नहीं आता कि कौन विश्वास के लायक है असल में ये बहुत दुखत स्थिती है उपाय ये है कि एक सोसाइटी होने के नाते हमें ही कुछ मदलाव लाने होंगे डिप्रेशन को लेकर और जागरूपता लाने की जरुरत है कुछ सेंटर्स बनाने चाहिए और इनका नमबर सभी के पास होना चाहिए अगर आप डिप्रेशन महसूस कर रहे हैं या खुदकुशी जैसे खयाल आ रहे हैं तो उन नमबर पर आप बात कर सकें कम से कम इतना हो कि इन नमबर पर कॉल करके उस वक्त लोग बात कर सकें अर्जुन ने सोशल मीडिया को भी लोगों की जिन्दगी में तनाव और उदासी बढ़ाने के लिए जिम्मेदार बताया है आजकर सोशल मीडिया की वज़े से आप दूसरों की पोस्ट देखते हो और लगता है कि फलाना कितना खुश है आप पहले से डिप्रेशन में होते हो और दूसरों की लाइफ परफिक्ट समझकर और उन्हें खुश देखकर आप और ज्यादा डिप्रेस हो जाते हो आपको लगता है कि आपकी जिंदिगी में ही सारी चीज़े गलत हो रही है और बाकी सबकी लाइफ में सब कुछ अच्छा चल रहा है लेकिन हर चमकने वाली चीज सोना नहीं होती मुझे लगता है कि सोशल मीडिया लोगों की जिंदिगी उपर हावी हो चुका है उसके पास सब है और मेरे पास कुछ नहीं वाला भाव आपको उदास कर देता है अब जैसे मैं चाहता हूँ कि मेरे पास शारुखान जैसा फेम हो लेकिन अगर नहीं है तो क्या मैं डिप्रेस हो जाओं आप वो सब पा सकते हैं और नहीं भी लेकिन खुद को यह याद दिलाते रहना जरूरी है कि उसके अलावा भी बहुत कुछ है अर्जुन ने कहा कि फिल्म इंडस्ट्री में तो फिर भी डिप्रेशन के बारे में लोग बात करते हैं रही कुशल की डेथ की बात तो 26 दिसंबर को उन्होंने खुद खुशी कर ली थी उनकी बॉडी उनकी फ्लैट पर पंके से लटकी हुई मिली थी उनके पास एक suicide note भी मिला था जिसमें उन्होंने लिखा था कि उनकी मौत के लिए कोई सब्सक्राइब की जिम्मेदार नहीं है ये वीडियो यही तक आप इस बारे में क्या सौचते हैं डिप्रेशन के बारे में आपका क्या कहना है जरूर comment box में लिखें ऐसी और वीडियो के लिए follow करते रहे हैं यह वीडियो देखनेके लिए शुक्रिया